बाबा साहब अपने जीवन के अंतिम दिनों में भी बहुजन समाज को कई ऐसे संदेश दे गए जो आज भी समाज के लिए मार्गदर्शन व रूपरेखा देने का काम करती है। बाबा साहब अपने जीवन के अंतिम दिनों में एक खास बात कह गए। ये खास बात क्या है और बाबा साहब जाते जाते भी इस समाज से क्या कह गए, आइए हम जानते हैं। बाबा साहब ने कहा,
पढ़ने लिखने के बाद पढ़े लिखे लोगों ने समाज की तरफ अपना मुंह मोड़ लिया। ऐसे लोगों का समाज के प्रति रवैया एक विश्वासघात की तरह है।
यह बात 31 जुलाई 1956 की है। बाबा साहब हमेशा की तरह शाम के समय अपने 26 अलीपुर रोड में बैठे हुए थे और काफ़ी उदास थे। जब बाबा साहब के करीबी और उनके सहायक नानक चंद रत्तू जी ने उनसे दुख का कारण पूछा, तब बाबा साहब अपने दुख का कारण बताते हुए कहने लगे,
मुझे किस बात का दुख है, ये तुम लोग नहीं समझोगे। मुझे इस बात का बहुत दुख है कि अपने जीवन काल में मैं अपना कार्य पूरा नहीं कर पाया और मेरी ये इच्छा थी कि मैं अपने लोगों को बाकी समाज के साथ साथ राजनीतिक सत्ता के हिस्सेदार बनते देखूं। मैं यह देखना चाहता हूं कि मेरे समाज के युवा भी राजनीति में आए। स्वर्णों ने भारत की राजनीति पर अपना कब्जा जमाया हुआ है। मैं भी अपने लोगों को राजनीतिक सत्ता का हिस्सेदार बनते देखना चाहता हूँ। मैं अभी इस पलंग पर बीमारी के कारण बैठा रहता हूँ। मैंने जो कुछ सुविधाएं लोगों को दी है उसका फ़ायदा समाज के कुछ ही लोग ले पाए और पढ़ने लिखने के बाद उन्होंने समाज की तरफ अपना मुंह मोड़ लिया। ऐसे लोगों का समाज के प्रति रवैया विश्वासघातकी है। मैंने जैसा सोचा था उससे कई ज़्यादा वो लोग स्वार्थी निकले। वो केवल अपने लिए जीने लगे। ऐसा जीना समाज के लिए आत्मघातकी साबित होगा। मैं हजारों लाखों लोगों तक मेरा काम पहुंचाना चाहता था जो आज भी भारत के अलग अलग राज्यों में देहातों गांवों में रहते हैं, जिनकी आज भी आर्थिक और सामाजिक स्थिति वैसी ही है जो हजारों सालों से रही है। पर अभी मेरी ज़िंदगी कुछ ज़्यादा नहीं बची। मुझे मेरे जीते जी मेरी किताबें बुद्ध एंड his धम्मा और revolution of counter revolution in ancient India, riddles of Hinduism का प्रकाशन करना था, मगर मेरे जीते जी ऐसा मुमकिन नहीं लगता।
मुझे ऐसा लगता था कि मेरे ज़िंदा रहते मेरे समाज में से कोई आगे आकर मेरी इस मिशन को आगे ले जाएगा, मगर ऐसा कोई मुझे अभी दिखता नहीं। जिनके ऊपर मुझे भरोसा था, विश्वास था, वो लोग सत्ता के लिए आपस में लड़ रहे हैं। वो लोग ये नहीं समझ रहे हैं कि कितनी बड़ी ज़िम्मेदारी उनके ऊपर है। मुझे और कुछ साल इस देश और इस समाज के लिए काम करने की इच्छा थी, मगर अब ज़िंदगी ज़्यादा बची नहीं। मौजूदा हालत में देश के विकास पर अपना मत रखना बहुत ही मुश्किल हो रहा है, जहाँ पर लोग प्रधानमंत्री के विचारों के खिलाफ जाने को तैयार नहीं हैं, फिर वो देश और समाज हित के लिए कितना ही फ़ायदेमंद क्यों ना हो। और मैंने जो कुछ हासिल किया है, वो खुद की बदौलत हासिल किया है। ऐसा करते वक्त मुझे ढेर सारे लोगों के विरोध का, ख़ास तौर पर समाचार पत्रों का खासा विरोध सहन करना पड़ा। और आज जो ये काफ़िला यहाँ तक आया है, वो काफ़ी संघर्ष और मेहनत से मैं ला पाया हूँ। अगर ये कारवां उन्हें आगे ले जाना है तो उन्हें कई समस्याओं और कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। अगर मेरे समाज को आत्मसम्मान से जीना है तो ये संघर्ष जारी रखना पड़ेगा। अगर उन लोगों से ये संघर्ष नहीं होगा तो उन लोगों से कह देना कि ये काफिले को यहीं छोड़ दें, इसे किसी भी हालत में पीछे नहीं जाने दें। हो सकता है ये मेरे जीवन का आखिरी संदेश हो, पर मेरे इस संदेश को मेरा समाज नज़रअंदाज नहीं करेगा, ऐसी मैं आशा करता हूँ। जाओ नानक जाओ, मेरा यह संदेश मेरे समाज के लोगों को पहुँचा दो। जाओ।
यह वीडियो देखने का आपका धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें।